पूरे देश में CBSE से एफिलिएटेड जितने भी स्कूल हैं उसमें class 9th और class 11th के बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको या तो टर्म 1 में या तो टर्म 2 में इतने कम अंक मिले कि वो फेल हो गए। बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जो टर्म 2 और टर्म 1 दोनों में फेल हैं। कुछ ऐसे भी हैं जो एक किसी एक टर्म में फेल हैं। अब वो बच्चे जानना चाह रहे हैं कि सर हमारा क्या होगा, स्कूल वाले कुछ बता नहीं रहे हैं। ज़्यादातर स्कूलों में भ्रम की स्थिति है, रिज़ल्ट कैसे बनेगा, passing marks क्या होगा, Pass Criteria क्या होगा। इस पर मैंने बहुत सारा गाइडेंस आपको प्रोवाइड किया है, वीडियोस बनाए हैं और इसके बारे में बच्चे जानना चाह रहे थे, तो इस video में हम आपको बच्चों इसके बारे में समझाएंगे कि जो बच्चे फेल हो गए हैं उनका क्या होगा, उनको पास किया जाएगा, अगले क्लास में प्रमोट किया जाएगा, या उनको फिर से रोका जाएगा, उसी क्लास में पढ़ेंगे, या उनको एक और मौका मिलेगा। ये सब हम डिस्कस करेंगे। लेकिन बच्चों हम आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं तो ये उम्मीद कर रहे हैं कि अगर आपको ये video थोड़ा सा अच्छा इन्फॉर्मेशन दे रहा है तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और साथ ही में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरीके की ऑथेंटिक अपडेट्स आपको मिले, क्योंकि मैं CBSE affiliated school में ही टीचर हूं और आपको हमेशा ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन देता हूं। तो हेलो बच्चों, मैं उमानाथ पांडे फिर से स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Govt Exams Adda में। इसमें हम सबसे पहले जान लेते हैं कि बच्चे फेल कौन से माने जाएंगे, जो टर्म 1 में फेल हुए हैं वो, या टर्म 2 में फेल हुए हैं उनको माना जाएगा, या जो ओवरऑल फेल हो गए हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो टर्म 2 में फेल हो गए लेकिन टर्म 1 के नंबर और टर्म 2 के नंबर मिला करके वो पास हो रहे हैं। ऐसा इसका उल्टा भी है, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो टर्म 1 और टर्म 1 में तो फेल हो गए लेकिन टर्म 2 के मार्क्स मिला करके पास हो रहे हैं, तो क्या उनको फेल माना जाएगा? अब हमारे पास में बहुत सारे बच्चों के मैसेज आए हैं, स्क्रीनशॉट्स आए हैं, वहाँ के टीचर्स कह रहे हैं कि भाई आपको टर्म 1 में भी पास होना है, टर्म 2 में भी पास होना है, अगर ऐसा नहीं है तो आप पास नहीं माने जाओगे। लेकिन हमने केंद्रीय विद्यालय के कुछ शिक्षकों से बात की और ये जानने की कोशिश की भाई ऐसा क्या है, तो उनमें से कुछ लोगों की इन्फॉर्मेशन जो मिली है, कई सारे केंद्रीय विद्यालय में ये नियम फॉलो हो रहा है कि टर्म 1 और टर्म 2 दोनों के अंक मिला करके जो बच्चे पास हो रहे हैं उनको पास माना जाएगा, बाकी जो बच्चे पास नहीं हो रहे हैं दोनों मिला करके वो फेल माने जाएंगे। अब मान लेते हैं एक बार कोई class 9th या class 11th का बच्चा फेल हो गया तो क्या होगा? अगर क्लास 10th के बच्चे होते हैं, एक सब्जेक्ट में फेल हो गए होते हैं, तो उनको कंपार्टमेंट देने का मौका मिलता है। अगर यही चीज़ हम class 9th और 11th के बच्चों के साथ देखें तो ऐसे बच्चे जो एक सब्जेक्ट में फेल हुए हैं उनको कंपार्टमेंट देने का मौका मिलना चाहिए, और ऐसा दिल्ली में हो रहा है। ऐसा दिल्ली में हमने पिछले वीडियोज़ में आपको बताया था कि गवर्नमेंट ऑफ दिल्ली ने एक नोटिफिकेशन जारी करके कहा है कि जो बच्चे फेल हो गए हैं उनको बाद में एक महीने का टाइम दे करके आप Compartment Exam करवाइए और उसके आधार पर उनका रिजल्ट घोषित कीजिए।
चूँकि कोरोना का टाइम था तो ऐसा होना चाहिए। वैसे आप बताइएगा क्या कि क्या आपके स्कूल में ऐसा कोई नियम है या नहीं है? अगर नहीं है और इन बच्चों को मिल रहा है तो हम आपके लिए भी डिमांड कर सकते हैं। और मैं ये अभी खोजता हूँ, अगर वो मुझे कमेंट दिख गया तो मैं आपको ज़रूर शेयर करूँगा कि एक बच्चे ने बताया कि सर हमारे स्कूल में पहले ऐसा नहीं था, लेकिन मतलब बाद में जब ये शोर शराबा उठा कि भाई इन बच्चों के साथ ये नियम है, ऐसा गड़बड़ हो रहा है, गलत हो रहा है, ऐसा होना चाहिए, उन्होंने क्या किया कि जो बच्चे टर्म वन या टर्म टू में फेल हो गए थे उनको कहा था कि हम अपने क्लास में रोक लेंगे। अब वो कहा गया है कि नहीं, ऐसा है, इन बच्चों को टर्म टू या टर्म टर्म टू एग्ज़ाम के बाद में हम एक मौका देंगे एग्ज़ाम देने का, तो रीटेस्ट देने का मौका ऐसा दिया गया है। आ, मैं अगर पा जाऊंगा तो यहाँ पर मैं आपको शो कर दूंगा एक इमेज लगा करके। अगर नहीं वो कमेंट मिल पाया तो इतना विश्वास आप कीजिए कि कई सारे विद्यालयों में बच्चों को री एग्ज़ाम देने का मौका मिला है। कुछ दिन पढ़ पढ़ पढ़ें बच्चे, उसके बाद में कंपार्टमेंट का एग्ज़ाम दें, पास हो जाते हैं तो अगले क्लास में प्रमोट कर दिए जाएंगे। अब कुछ ऐसे भी बच्चे होते हैं बच्चों जो दो तीन चार सब्जेक्ट में फेल हो जाते हैं, उनके लिए हर स्कूल का अपना अपना डिसीज़न होता है। वो स्कूल अगले क्लास में भेजेगा या नहीं भेजेगा ये उसके ऊपर डिपेंड करता है। अगर वो प्रमोट करता है तो आप अगले क्लास में चले जाएंगे, अदरवाइज़ आप अगले क्लास में नहीं जा पाएंगे। वैसे आपके यहाँ क्या सिचुएशन है, आपका विद्यालय में, आपके विद्यालय में क्या रूल है, ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हमें ये भी बताइएगा कि आपका रिज़ल्ट कैसा रहा। अगर आपको रिज़ल्ट पता है तो शेयर करिएगा, और अगर स्थान और विद्यालय का नाम भी बताएंगे तो हो सकता है हम आपकी बेहतर तरीके से मदद कर पाएँ बच्चों। तो आपके अच्छे रिजल्ट की ढेर सारी शुभकामनाएं। All the best, may God bless you.